बूझकर झूठ बोल देते हैं। पहले जमाने में पहलवानों की खुराक राजा महाराजाओं की तरफ़ से आती थी। पहलवानों से पूछा जाता था कि आपकी खुराक में क्या क्या चीज़ शामिल है ताकि उस हिसाब से उनकी रसद पहुंचाई जाए या रसद के लिए पैसा दिया जाए। सुना है कि गामा पहलवान और इमाम बख्श पहलवान की रोज़ाना की खुराक में कुछ सोना भी शामिल था। लेने के लिए महाराजा से झूठ बोल देते थे। साथ ही लोगों में भी भारी भरकम खुराक वाले पहलवानों की चर्चा कुछ ज़्यादा ही होती थी। शायद इसीलिए किंग कॉन्ग की खुराक बढ़ा चढ़ा कर लिखी जाती थी। शुरू शुरू में कुश्तियों के ठेकेदार मेरी खुराक के बारे में बढ़ा चढ़ा कर लिखते थे, पर जब मैंने अपने बयानों में सच बोलना शुरू किया तो उन्होंने मेरी खुराक के बारे में लिखना बंद कर दिया। मैं यह सब इसलिए बता रहा हूँ कि अगर किसी गरीब लड़के का पहलवानी करने का मन हो तो वह खुराक की सोचकर मन छोटा ना करे कि इतनी खुराक तो उसे मिलनी ही नहीं तो वह पहलवान कैसे बनेगा। शुरू में मुझे भी अपने लिए खुराक जुटाने में दिक्कत आती थी। फिर साधन जुटते गए और गाड़ी लाइन पर आती गई। हर आदमी को उतनी ही खुराक खानी चाहिए जितनी वह हजम कर सके। किसी का हाजमा ज़्यादा और किसी का कम होता है, पर अंतर थोड़ा ही होता है। यह नहीं होता कि एक व्यक्ति तो सेर भर घी पचा जाए और दूसरा पाव भर भी ना पचा सके। हाँ, दोनों का स्वस्थ होना ज़रूरी है। एक पहलवान और औसत आदमी में इतना ही फ़र्क है जितना एक बैल और सांड में होता है। बैल को अच्छा मट्ठा और आटा वगैरह खाने को मिले तो वह सांड से शायद ही कमज़ोर निकले। फ़र्क केवल इतना ही होगा कि सांड बेफिक्र होता है और बैल को कामकाज में जुतना पड़ता है। निश्चिंत आदमी चिंता वाले आदमी की तुलना में हमेशा तगड़ा होगा। खुराक चाहे दोनों की एक ही हो। खुराक के साथ एक बात और ध्यान रखने योग्य है, वह है इंसानी तासीर। किसी की तासीर कुदरती गर्म होती है और किसी की ठंडी। ठंडी तासीर वाले को गर्म चीज़ों वाली खुराक खानी चाहिए। गर्म तासीर वाले ने पीने की चीज़ें इस तरह की होती हैं। गर्म, ठंडी और तरगरम। तरगरम वस्तुएँ हर तासीर वाले के लिए ठीक हैं। अब आप पूछेंगे कि कौन सी चीज़ें गर्म, कौन सी ठंडी और कौन सी तरगरम होती हैं। वैसे विस्तार से तो हकीम ही बता सकते हैं, पर आमतौर पर जो चीज़ें कड़वी होती हैं, गर्म होती हैं। जो खट्टी होती हैं, वे ठंडी होती हैं। जिस तरह बादाम तर गरम है और दूध तर ठंडा है।
दोनों को मिलाकर खुराक बनती है सांवी। थोड़ी काली मिर्च का मेल हो जाए तो तरगरम खुराक बन जाती है। अक्सर पहलवान जो ठंडाई बनाकर पीते हैं, उसमें दूध, बादाम, खांड और मिर्च के पानी का इस्तेमाल होती के शौकीनों को अपनी तासीर का ज़रूर पता होना चाहिए, ताकि उसी के खुराक खाने का यत्न किया जा सके। आप जब सुबह उठते हो, तब किसी दिन बड़ा हल्का फुल्का और फुर्तीला महसूस करते हो। किसी दिन ढीला ढाला और बोझिल। कारण होता है पिछले दिन की खुराक। अगर खुराक ठंडी चीज़ों वाली और तासीर भी ठंडी तो शरीर ढीला ढाला। अगर खुराक गर्म और तासीर भी गर्म तो भी शरीर ढीला। अगर खुराक शरीर के अनुसार खाई जाए तो चुस्ती रहेगी। सांवी खुराक खाने का इल्म आदमी को जवानी में होता ही नहीं है और वही उम्र होती है जब शरीर की नींव मज़बूत होती है। नींव की मजबूती से मुझे अपना बचपन याद आ गया। हम दो भाई एक बहन थे। मुझसे डेढ़ साल बाद बहन जन्मी और बेचारी स्वर्गवासी हो गई। मैंने पहले तो माँ का दूध अपने हिस्से का पाया, फिर अपनी बहन के हिस्से का भी पाया। माताजी बताती थीं कि दूध बंद नहीं हुआ था और उसने बहन की जगह मुझे पिलाना शुरू कर दिया। नींव की मजबूती के लिए माँ के दूध जैसी कोई खुराक नहीं। अगर नींव मज़बूत है तो मकान भी मज़बूत। बुढ़ापे में ज्ञान हाथ आता है, पर समय तब निकल चुका होता है। खैर, ज्ञान फिर भी ज्ञान है। इसका लाभ आदमी को हर उम्र में पहुँचता है।